मैकेनिक दोस्तों, यह है ब्रांड न्यू, एकदम ब्रांड न्यू गाड़ी N S one sixty. Tail panel पे देखें लिखा हुआ है एन एस वन सिक्सटी और यहाँ पे अगर मैं दिखाऊं तो ई ट्वेंटी यानी एथनॉल वाली गाड़ी है, अभी जस्ट लॉन्च हुई है, अप साइड डाउन फॉर्क वाला ये गाड़ी है। अभी मैं इसके अंदर जो प्रॉब्लम है उसको बताने से पहले अगर मैं इसका किलोमीटर दिखाऊं ना तो आप भी आश्चर्यचकित हो जाएंगे कि इतने कम किलोमीटर में इतना बड़ा प्रॉब्लम आया कैसे। अगर मैं दिखाऊं, ये इसका ओडो डायल है, देखिए इस जगह पे लिखा हुआ है ओडो, और गाड़ी हमारी मात्र तेरह सौ उन्यासी किलोमीटर चली हुई है, सिर्फ के सिर्फ तेरह सौ। गाड़ी अभी पंद्रह सौ किलोमीटर भी क्रॉस नहीं हुई है और गाड़ी का इंजन पूरी तरह से सीज है। जी हाँ मैकेनिक भाइयों, जब इतना बड़ा प्रॉब्लम मैंने देखा ना, फिर मैंने एकदम तुरंत डिसाइड किया कि हमारे मैकेनिक भाइयों को, हमारे व्यूवर्स को इस चीज़ के बारे में जानना ज़रूरी है कि जब भी उनके पास इस तरह से प्रॉब्लम आए तो चेक कैसे करेंगे। और अभी आप बने रहें वीडियो में, क्योंकि इसको ओपन करने के बाद ही पता चल पाएगा कि मैन्युफैक्चरिंग डिफ़ॉल्ट है या है कस्टमर की गलती। अभी इसके क्लच का स्टिकर भी नहीं खुला है और खुलेगा इसका क्लच कवर, हेड ब्लॉक को पूरी तरह से निकालेंगे, बट उससे पहले मैं इसके सेल्फ का उपयोग करके दिखाता हूँ। ये देखें, काफ़ी अजीब सी साउंड कर रही है, ठक ठक ठक। ये देखिए, लगता है जो इसका पिस्टन है ना वो हेड के वाल्व में से टच कर रहा है और कंप्रेसर तो पूरी तरह से वीक हो चुका है। ये देखें, ये देख, खट खट आवाज़ कर रही गाड़ी और स्टार्ट तो हो ही नहीं रही। तो या तो इसका जो वाल्व वगैरह बैंड हुआ रहेगा। तो चलिए मैं इसके टैंक को निकालता हूँ और फटाक से डायरेक्ट प्रॉब्लम तक ले चलता हूँ। काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगी, देखना काफ़ी मस्त रहेगा। चलिए मैं आपको सारी चीज़ें दिखाता रहता हूँ ताकि आपको क्लियरली पता चल सके। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो में बने रहें। टैंक के सारे बोल्ट्स को निकाल दिए हैं बिना टाइम वेस्ट किए। इसके फिल्टर कवर को निकालते हैं, हेड कवर को निकालते हैं और इंजन डाउन करके आपको दिखाते हैं। अभी इसके फ्यूल टैंक को ओपन करने के बाद डायरेक्टली इसके टॉप कवर को निकाले हैं और अभी लगता है इसके अंदर जो है ना कुछ चेंज किया गया है इंजन में, क्योंकि के इलेवन बी एस सिक्स लिखा हुआ है। साथ ही साथ इसके अंदर एक चीज़ मेंशन है, वो है U S D. U S D मतलब होता है अपसाइड डाउन फॉर्क, जो सिस्टम यूज किया जाता है ना, ये, ये अपसाइड डाउन वाला, ये इसमें मेंशन किया गया है। तो इंजन से यू एस डी फॉर्क का कोई ऐसा कनेक्शन नहीं होना चाहिए, या हो सकता है पार्ट नंबर में कुछ ऐसा बदलाव किया होगा कंपनी वालों ने, इसलिए मेंशन कर दिया बी एस सिक्स के साथ साथ यू एस डी। तो ये यू एस डी फॉर्क वाला है। बाकी इस जगह पे देखें, ये इसका ब्रीदर पाइप है, इसके भी कनेक्शन को मैंने निकाल लिया है। अब यहाँ से पता चलेगा कि एक्चुअल खराबी है क्या। जिस तरह से मैं अनुमान लगा रहा था इसके अंदर कि इसके वाल्व हो गए होंगे बैंड और उसके वजह से गाड़ी के अंदर ये समस्या आ रही। तो मैं अभी जैसे इसके टाइफिड को चेक कर रहा हूँ तो इसके अंदर बिल्कुल भी फ्री प्ले नहीं है, जबकि आपको पता होगा कि जब भी वाल्व बेंड होता है तो एक टाइफिड का जो पूरा प्ले आ जाता है। थोड़ा सा किक का अप्लाई कीजिए ताकि पता चल जाए। किक दबाइए थोड़ा थोड़ा करके।
बस छोड़ दीजिए, छोड़ स्मोक आ रहा अंदर से, इससे क्लियर पता चलता है कि या तो इसका पिस्टन टूट चुका है या तो रिंग बैठ चुका है, क्योंकि स्मोक इस तरह से हेड कवर से नहीं आना चाहिए। और जिस तरह से मैंने इसकी फ़िल्टर बॉक्स को ओपन किया तो यहाँ से धुआं भी निकल रहा था। तो इससे पहले भी मैंने कई सारे वीडियोज़ मैंने बना रखा है। स्प्लेंडर का जब रिंग पिस्टन बैठ गया था ना, बी एस सिक्स की गाड़ी थी, तो एग्जॉस्ट साइड से धुआं निकलना चाहिए, वो धुआं विपरीत दिशा से निकल रहा था, इनटेक साइड से, यानी थ्रोटल बॉडी होने के साथ साथ इधर फिल्टर के साथ से इसका धुआं निकल रहा था। तो विपरीत दिशा से जब भी निकले तो समझिए या तो वाल्व बेंड है या फिर इसका रिंग पिस्टन में कोई प्रॉब्लम है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इसके एग्जॉस्ट को बाहर निकालते हैं। इसके ऑक्सीजन सेंसर को मैंने डिस्कनेक्ट कर रखा है ऑलरेडी। इसके कंप्लीट कूलेंट जो सिस्टम था इस साइड का, और, और इसके अंदर ऑयल कूलिंग सिस्टम आता है, 125 में एयर कूलिंग आता है और 200 के अंदर लिक्विड कूलिंग आता है। तीनों का सिस्टम अलग अलग है। तो सारी चीज़ों को डिस्कनेक्ट करके फाइनल ओपन करके आपको दिखाते हैं, बने रहिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। अब हम लोग का सेटअप पूरी तरह से तैयार है। इसके एयर फिल्टर को डिस्कनेक्ट करके थ्रोटल बॉडी को इंजन में से ही अटैच करके रखा हूँ। अब यहाँ पे मैं देखूँ इसके टाइमिंग को टॉप करके रखा है, उसके बावजूद भी इसके हेड के वाल्व के अंदर एकदम परफेक्ट दिख रहा है, इसके अंदर वाल्व का प्रॉब्लम नहीं है। इंजन को डाउन करके एकदम सटीक जगह पे ले आ चुका हूँ, क्योंकि इसके हेड को ओपन करेंगे जब एक्चुअल खराबी का पता चलेगा। वैसे हम लोग डिसाइड कर रहे थे कि इसके मैग्नेट साइड ओपन किया जाए, बट जिस हिसाब से ये स्मोक कर रही गाड़ी ना, उससे क्लियर पता चलता है कि ये हेड या इसके जो है ब्लॉक में से प्रॉब्लम है। तो चलिए इसे हम बाहर निकालते हैं। अभी इसके ब्लॉक असेंबली को ओपन किया और इसकी कंडीशन को अगर मैं दिखाऊं तो आप भी चौंक जाएंगे। ये देखें इसका पिस्टन ये है और पिस्टन पूरी तरह से ये जो है ना सीज हो चुका है और इसमें मैं एक भी परसेंट इसकी मैन्युफैक्चरिंग की कह ही नहीं सकता हूँ। इसमें पूरा हंड्रेड परसेंट कस्टमर की गलती है। ये जो चीज़ है ना, पिस्टन इस प्रकार से बेंड हुआ था कि ये हेड में टच कर रहा था और इसका जो टुकड़ा है वो अंदर इसके क्रैंक केस में गया, जिसकी वजह से फुल इंजन खोलना पड़ रहा है। और ये इसका जो कनेक्टिंग रॉड है ये बेंड है इस जगह से, तो ये पूरा इंजन खुलेगा ही और वो भी आपको देखने को मिलेगा इसके अंदर क्या खराबी है। क्योंकि कस्टमर की गलती का मेन रीज़न ये है क्योंकि इसके अंदर रेगुलर ऑयल लो इंडिकेट का जो सिंबल जल रहा था, माल फंक्शन इंडिकेटर का जल रहा था, बैटरी लो इंडिकेशन का जल रहा था, मल्टीपल टाइप के एरर्स आ रहे थे, उसके बावजूद भी गाड़ी चलाया गया। और जो मैंने आपको किलोमीटर दिखाया ना, तेरह सौ उन्यासी किलोमीटर, तो वो फर्स्ट सर्विस का मैं सोच रहा था कि पाँच सौ सात सौ किलोमीटर में गाड़ी का जो सर्विस हुआ रहेगा, बट अभी कस्टमर से जब बात हुई, जब पता चला कि अभी तक इसके अंदर इंजन ऑयल चेंज हुआ ही नहीं, यानी फर्स्ट सर्विस का जो टाइम पीरियड है उसमें इंजन ऑयल चेंज होना चाहिए, वो नहीं हुआ। तो आप ये ना समझें कि गाड़ी बेकार है, लेने से पहले एक बार सोच लें या फिर वीडियो देख लें, उसके बाद आप दूसरी गाड़ी के ऊपर चला जाएं, ऐसा नहीं। एन एस पहले भी परफेक्ट थी और अब भी परफेक्ट है। वो यूज करता है, अपने डिपेंड करता है चलाने के ऊपर, राइड क्वालिटी के ऊपर।
आप बिना ब्रेक किए अगर लॉन्ग रूट अप्लाई करते हैं तो उस समय आपको इंजन ऑयल वगैरह सारी चीज़ें चेक कर लेना चाहिए। विदाउट इंजन ऑयल गाड़ी चलेगी तो सीज होगी भैया, चाहे नई गाड़ी हो पुरानी गाड़ी हो, कोई सी भी गाड़ी हो, प्रॉब्लम होगा ही। तो चलिए मैं इसके इंजन को पूरा ओपन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि अंदर कहाँ पे कुछ ऐसा प्रॉब्लम तो नहीं किया, क्योंकि बड़ा टुकड़ा है। ये देखें इतना हिस्सा जो है इसका अंदर गया है। तो चलिए मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। ये NS 160 का क्लच वाला एरिया है, आप देख लें E20 आने के बाद कुछ बदलाव आपको दिख रहा है। तो बदलाव अगर मैं दिखाऊँ तो कुछ भी नहीं, एक मार्किंग टाइप आपको दिख रहा होगा और ये मार्किंग से ही आपको पता हो जाना चाहिए कि ये जो नट खुलेगा ना, ये आपका एंटी क्लॉकवाइज खुलेगा। तो आपको दिखाते हैं कैसे ये खुला जाता है। बजाज की ऑलमोस्ट गाड़ियों में ये जो क्लच का मेन नट है ना, ये विपरीत दिशा में उल्टा खुलता है और इसके अंदर आप नॉर्मल टूल लगा सकते हैं। ये हीरो होंडा का जो होता है ना, ये भी आप लगा सकते हैं, होंडा शाइन का भी लगा सकते हैं, सब खुल जाएगा। ये फिर आप जब आप खोलेंगे तो इसे आपको सीधा खोलना पड़ेगा। इसमें टाइमिंग गियर दो दिया जाता है, ये इसका ऑयल पंप है। नीचे भी सारी चीज़ें आपको बताते चलेंगे कि कोई आता है 160 के अंदर इसके। अब चलिए मैं इसको ओपन करता हूँ और आगे बताते चलता हूँ। पूरा इंजन खोलना है, टाइम ज़्यादा नहीं है। पूरा इंजन को डिसअसेंबल करते करते काफ़ी लंबा समय गया। अभी देखें इसके चेसी में से हम लोग ने इंजन को पूरी तरह से डिसअसेंबल कर दिया है। यहाँ पे इसका मैग्नेट कवर, इंजन में का कुछ सामान यहाँ पे, यहाँ पे इसका क्लच का, ये इसका हेड ब्लॉक का जिसमें प्रॉब्लम है, और ये तो क्रैंक है जिसका तो काम करना ही पड़ेगा। ये देखें ये इसके अंदर पूरी तरह से सीज हो गया, तो कनेक्टिंग रॉड चेंज होगा, पिस्टन चेंज होगा और काफ़ी सारे इसके अंदर जो नई नई चीज़ें चेंज होंगी। अंदर काफ़ी सारे डस्ट पार्टिकल है, जहाँ भी हाथ डालिएगा ना इस प्रकार से आपको हर जगह पे टूटा हुआ पार्ट्स इसका मिलेगा। तो कस्टमर की छोटी सी लापरवाही काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। अभी गियर में छेड़छाड़ नहीं कर रहे हैं क्योंकि फिटिंग में जो विस्तार बताएंगे कौन से टीथ कितने नंबर का है और कैसे कैसे फिटिंग करना है, क्योंकि एनएस का ऑलरेडी हम लोग ने पीडीएफ प्रोवाइड कर रखा है लोगों को भी और मेरे पास भी है, तो एक एक टीथ का उसमें जानकारी देंगे और फिटिंग का इतना बेहतरीन वीडियो लाएंगे क्योंकि E20 है, क्या क्या नए नए बदलाव हैं, कैसे कैसे फिट किया जाता है, वो सारी चीज़ें बताएंगे। तो चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि अनटचड गाड़ी है, 2023 के एंड में 10वें महीने में मैन्युफैक्चरिंग की गई है और जो है 12वें महीने के बाद जो है जनवरी में इसको डिलीवर किया गया और फरवरी में गाड़ी ख़राब हो गई। तो जब इसके अंदर प्रॉब्लम जिस तरह से आपको मैंने दिखाया काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा जब फिटिंग का वीडियो लाऊंगा। इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं क्योंकि ये अब आगे का जो प्रोसीजर है वो खैरात वालों का है, लेथ पे ले जाना पड़ेगा, रीबोर करवा के जितने भी सारे प्रोसीजर हैं वो सारे चीज़ें आपको फिटिंग के दौरान दिखाएंगे। नंबर प्लेट वगैरह कुछ भी नहीं आया है, गाड़ी ड्यूल चैनल एबीएस है, यूएसडी फॉर्क दिया हुआ जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी बता रखा है। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इसके फिटिंग का वीडियो लेकर, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किए रहेंगे तो, उससे आपको क्लियर पता चल जाएगा कि कब मैं वीडियो ला रहा हूँ और आपको सीखने लायक चीज़ें मिल जाएगा।